नमस्कार दोस्तों, मैं हूं परवीन और आप देख रहे हैं हमारे चैनल YouTube hindi। तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो से पहले भी मैं आपके सामने हरियाणा के जो ज़िले हैं उनकी काफ़ी सारी वीडियो लेकर आ चुका हूं। तो अगर आपने मेरी वो वीडियो अभी तक नहीं देखी हैं तो आप अपनी स्क्रीन के राइट साइड के टॉप कॉर्नर पर जो छोटा सा आई का निशान है वहां पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं, या फिर आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके भी पिछली वीडियो मेरी देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में हम gurugram के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। इससे रिलेटेड मोस्टली क्वेश्चंस जो पूछे जा सकते हैं, बिल्कुल बारीकी से मैंने यहाँ पे गुड़गांव गुड़गांव का अध्ययन करके ये वीडियो बनाई है ताकि कोई भी क्वेश्चंस गुड़गांव में से छूटे ना और अच्छे से आप इसे कवर कर सकें। तो चलिए बिना देरी किए हुए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, gurugram का दूसरा नाम साइबर सिटी भी है, इसे साइबर सिटी के नाम से भी जाना जाता है। gurugram की स्थापना हरियाणा की स्थापना के समय ही हो गई थी, यानी कि हरियाणा की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी, तभी gurugram की स्थापना भी हो गई थी। और देखिए, हरियाणा सरकार ने 13 अप्रैल सन 2016 को गुड़गांव का नाम बदलकर gurugram कर दिया था। अगर मैं आपको बता दूं कि पहले पुराने समय में गुड़गांव को gurugram ही बोला जाता था, बाद में इसे गुड़गांव बोला जाने लगा और फिर से इसको बदल के gurugram कर दिया गया। ठीक है, और आप यहाँ मैप में देख सकते हैं हमारे हरियाणा राज्य में जो gurugram है ये यहाँ पर पड़ता है। तो चलिए सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि gurugram के अंदर जो सर्वप्रथम जो जो चीज़ें हुई हैं उनके बारे में हम देख लेते हैं। ठीक है, तो देखिए, सबसे अधिक साक्षरता दर वाला जो ज़िला है हरियाणा का वो गुड़गांव ही है और हरियाणा में सबसे ज़्यादा राजस्व की प्राप्ति भी गुड़गांव से ही होती है। इसके बाद सर्वप्रथम राष्ट्रीय उद्यान बोर्ड की स्थापना भी यहीं पर हुई थी। इसके बाद है हरियाणा में स्टेट साइबर क्राइम ब्रांच का पहला जो थाना है वह भी यहाँ gurugram में ही खुला है। इसके बाद है हरियाणा में सबसे अधिक शॉपिंग मॉल gurugram के अंदर ही स्थित हैं। भारत का सबसे बड़ा जो शॉपिंग मॉल है वो भी यहीं पर है, जो उन्नीस लाख सत्तानवे हज़ार तीन सौ अठहत्तर स्क्वायर फीट का बना हुआ है। इसके बाद है हरियाणा में सर्वप्रथम पुलिस कमिश्नरी भी यहीं पर 2008 में लागू हुआ। इसके बाद हरियाणा का पहला खाद्य जो बैंक है वो भी gurugram में ही स्थित हुआ। और अगर हम बात करें हरियाणा का पहला गेहूं जीन बैंक तो यह करनाल में है और हरियाणा का पहला अनाज बैंक जो है वो पानीपत में है। तो इन दोनों का आप ध्यान रखिए। ठीक है, तो चलिए इसके बाद हम देखते हैं gurugram में एन एच आठ जो कि अब बदलकर एन एच फोर्टी एट हो गया है, इस पर बत्तीस नंबर टोल गेट एशिया का सबसे बड़ा तथा विश्व का तीसरा सबसे बड़ा टोल गेट बनाया गया है। इसके बाद है फर्रुखनगर में सबसे पहले रेलवे लाइन अठारह सौ पैंसठ में राजपुताना मालवा ने नमक ढोने के लिए यहाँ पर बनवाई थी। इसके बाद है देश की ही नहीं बल्कि एशिया की सबसे बड़ी निजी नगर योजना डी एल एफ भी यहीं पर स्थित है। इसके बाद हरियाणा में सबसे ज़्यादा जो झाड़ियाँ हैं वो gurugram में ही पाई जाती हैं।
इसके बाद अगर हम बात करें कि गुरुग्राम के बाद दूसरे नंबर पर पंचकुला के अंदर हरियाणा में सबसे ज़्यादा झाड़ियाँ पाई जाती हैं और हरियाणा के जींद ज़िले में बिल्कुल भी झाड़ियाँ नहीं मिलती हैं। इसके बाद है हरियाणा की सबसे ऊंची मूर्ति भी यहीं पर स्थित है। गुरुग्राम में देश का पहला मॉडल कैरियर सेंटर भी बनाया गया है। इसके बाद है हरियाणा में पहली बार हिंदू आध्यात्मिक एवं सेवा मेला 2 से 5 फरवरी 2017 को गुरुग्राम में लगाया गया था। इसके बाद है हरियाणा का पहला ग्रीन रोड, यह भी गुड़गांव के पटौदी में ही स्थित है। इसके बाद है हरियाणा में सबसे पहले मेट्रो ट्रेन गुरुग्राम में ही चली थी। इसके बाद है गुरुग्राम का बिनोला गांव हरियाणा का पहला सी एफ एल गांव बना है। इसके बाद है हरियाणा और देश का ही नहीं बल्कि एशिया का पहला फोटोग्राफिक सेंटर भी गुरुग्राम के अंदर ही स्थित है। इसके बाद है गुरुग्राम में ही देश की सबसे पहली पाड टैक्सी सेवा की शुरुआत हुई थी, जिसका नाम मेट्रिनो है और यह सौर ऊर्जा से चलती है। इसकी लंबाई 12.13 किलोमीटर है। इसे पर्सनल रैपिड ट्रांजिस्टरों के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद है देश की पहली सौर ऊर्जा ट्रेन दिल्ली से फर्रुखनगर तक 14 जुलाई सन 2017 को चलाई गई थी। इस ट्रेन में 10 कोच हैं। इस ट्रेन की छतों पर 16 सोलर पैनल लगाए गए हैं। रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने हरी झंडी दिखाकर इसका शुभारंभ किया। पहली निजी क्षेत्र की परियोजनाओं की शुरुआत भी गुरुग्राम से ही हुई थी। इसके बाद देखिए हरियाणा का जो सबसे कम लिंग अनुपात है वह भी गुरुग्राम का ही है। यहाँ का लिंग अनुपात है आठ सौ चौवन महिलाएं हज़ार पुरुषों पे, ठीक है। तो ये लिंग अनुपात हमने देख लिया है। इसके बाद जो जनसंख्या है वो पंद्रह लाख चौदह हज़ार पिचासी यहाँ की जनसंख्या है। इसके बाद यहाँ का जो साक्षरता दर है वो चौरासी पॉइंट चार प्रतिशत है। यहाँ का जनसंख्या घनत्व बारह सौ इकतालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। यहाँ की जो उपमंडल हैं वो सोहना, पटौदी, दक्षिणी व उत्तरी गुड़गांव है। तहसील जो है वो गुड़गांव, पटौदी, सोहना, फर्रुखनगर और मानेसर है। खंड जो है वो फर्रुखनगर, गुड़गांव, पटौदी और सोहना है। और प्रमुख नगर जो हैं वो पटौदी, हेली मंडी, झाड़सा, सुखराली और सिलोखेरा है। अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो स्थापना के समय गुड़गांव का क्षेत्रफल छः हज़ार छियासी वर्ग किलोमीटर था, जो कि वर्तमान में बदलकर बारह सौ अट्ठावन वर्ग किलोमीटर है। अब हम बात कर लेते हैं गुड़गांव के नामकरण के बारे में। देखिए गुड़गांव का नाम गुरु द्रोणाचार्य से जुड़ा हुआ है। यह भी कहा जाता है कि गुरु द्रोणाचार्य को उनके शिष्यों ने इसे गुरु दक्षिणा के रूप में भेंट दिया था, इसलिए इसे गुरुग्राम भी कहा जाने लगा और आगे चलकर यह गुड़गांव के नाम से जाना जाने लगा। इस गांव का पूरा नाम गुड़गांव मसानी था, क्योंकि यहाँ पर मसानी माता जो चेचक की देवी हैं, इसका प्राचीन मंदिर स्थित है। इसके अलावा गुड़गांव को अन्य कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि साइबर सिटी, सपनों की सिटी, सौर ऊर्जा का हब, गुरु द्रोणाचार्य का गांव, कॉल सेंटर ऑफ कैपिटल, भारत की माल सिटी, इलेक्ट्रॉनिक्स सिटी, अमीरों की नगरी और मिलेनियम सिटी के नाम से जाना जाता है।
इसके बाद हम देख लेते हैं गुड़गांव के इतिहास के बारे में। गुड़गांव जिले के गठन के समय यहाँ तीन रियासतें थी तथा ग्यारह परगने थे। जिले का सबसे पहला डीसी कवेंडिस बनाया गया था, जिसे लोग घमंडी साहब कहकर भी पुकारते थे। मारुति उद्योग, जापान के होंडा मोटर्स, सुजुकी मोटरसाइकिल उद्योग आदि उद्योग गुड़गांव का नाम दुनिया में रोशन करते हैं। सॉफ्टवेयर निर्माण में चेन्नई और बेंगलुरु के बाद गुड़गांव का देश में तीसरा स्थान है। गुरु द्रोणाचार्य की पत्नी शीतला माता के नाम से शीतला माता मंदिर भी यहाँ का बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है। सुल्तानपुर झील, खलीलपुर झील, कोटला झील यहाँ की प्रमुख झीलें हैं। इसके अलावा सोहना का किला भी यहाँ पर स्थित है और नेहरू स्टेडियम भी यहाँ पर यहीं पर ही स्थित है। इसके बाद जो पुलिस कमिश्नरेट है इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। देखिए, हरियाणा में गुड़गांव ऐसा पहला जिला है जहां पुलिस कमिश्नरेट सिस्टम लागू किया गया है। इसके अंतर्गत पुलिस महानिरीक्षक रैंक के अधिकारी को पुलिस आयुक्त नियुक्त किया गया है, जिसके अधीन भारतीय पुलिस सेवा के छः पुलिस आयुक्त कार्यरत हैं। इसके बाद है नगर निगम। गुड़गांव नगर निगम नगर परिषद को राज्य सरकार के द्वारा वर्ष 2008 में नगर निगम का दर्जा दिया गया। अब हम देख लेते हैं गुरुग्राम के महत्वपूर्ण पर्यटक स्थलों के बारे में। तो सबसे पहले है शम्मा पर्यटक केंद्र। गुड़गांव नगर में हरियाणा पर्यटन निगम की ओर से सभी आधुनिक सुविधाओं से युक्त शम्मा पर्यटन केंद्र दिल्ली गुड़गांव मार्ग पर स्थित है। इसके बाद है शीतला माता मंदिर। इस मंदिर का निर्माण 1650 में सूरजमल के शासक के द्वारा 18वीं शताब्दी में कराया गया था। राजा जवाहर सिंह के द्वारा इस मंदिर में द्रोणाचार्य की पत्नी कृति देवी की मूर्ति की स्थापना की गई है। यह मंदिर राजस्थानी वास्तु पैटर्न में डिजाइन किया गया है। यह जो मंदिर है शीतला माता का, ये काफ़ी फेमस मंदिर है गुड़गांव का। कभी आप यहाँ पर आएँ तो ज़रूर इसके ऊपर मत्था टेक के जाएँ। इसके बाद है शीतला माता बोर्ड। हरियाणा सरकार ने श्री माता शीतला देवी पूजा स्थल बोर्ड का गठन सन उन्नीस सौ इक्यानवे में किया। इस बोर्ड के ग्यारह सदस्य हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री इसके प्रमुख अध्यक्ष हैं। इसके बाद है गर्म जल का चश्मा सोहना। गुड़गांव जिले का विश्वविख्यात स्थान सोहना अपने गर्म जल स्रोतों के कारण अपनी पहचान दूर दूर तक कायम कर चुका है। इसके बाद है दमदमा झील। सोहना से मात्र आठ किलोमीटर की दूरी पर प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर दमदमा झील है। यह हरियाणा की सबसे बड़ी झील है। यह तीन हजार एकड़ में फैली हुई है। यह झील मछली पकड़ने के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर पतंग मेले का आयोजन भी किया जाता है। दमदमा झील पर नवंबर माह में गुब्बारे मेले का आयोजन भी किया जाता है। इसके बाद है यहाँ पर पटौदी महल। तो जो पटौदी महल है इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। हरियाणा के गुड़गांव जिले के छोटे से कस्बे पटौदी में वास्तुकार हैंज ने नवाब इब्राहिम अली खां के महल का डिज़ाइन बनाया और परिणाम स्वरूप सन 1935 में पटौदी महल नाम से एक भव्य भवन निर्मित किया गया, जिसे गांव के लोग वाइट पैलेस के नाम से पुकारते हैं। अब इस महल में नीमराना समूह की ओर से हेरिटेज होटल चलाया जा रहा है।
तो चलिए इसके बाद हम देख लेते हैं चौधरी देवीलाल आदर्श औद्योगिक नगरी। यह gurugram के मानेसर में 500 एकड़ ज़मीन पर फैला हुआ है। केंद्र सरकार के द्वारा ऑटोमोबाइल्स उद्योग के लिए अनुसंधान एवं विकास संस्थान gurugram के मानेसर में स्थापित किया गया है। इसके बाद है सुल्तानपुर पक्षी विहार। राजधानी दिल्ली से 46 किलोमीटर दूर गुड़गांव फर्रुखनगर सड़क पर हरियाणा का अति सुरम्य सुल्तानपुर पक्षी विहार स्थित है। सुल्तानपुर पक्षी विहार को हरियाणा का सलीम अली पक्षी विहार भी कहते हैं। इसको हरियाणा का प्रमुख इको पार्क भी कहा जाता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, जो सलीम अली पक्षी विहार है इसे सुल्तानपुर पक्षी विहार को ही कहा जाता है और हरियाणा का इको पार्क भी सुल्तानपुर पक्षी विहार को ही कहा जाता है। तो चलिए इसके बाद देखते हैं। इसके बाद है सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क। यह फर्रुखनगर में स्थित है। इसे सन उन्नीस सौ इकहत्तर में पक्षी अभ्यारण्य के रूप में भी विकसित किया गया था। सन उन्नीस सौ बहत्तर में इसे जलीय पक्षी हेतु आरक्षित किया गया। 1989 में इसे राष्ट्रीय पार्क का दर्जा दिया गया। यह उद्यान प्रवासी पक्षियों के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। साइबेरियन सारस पक्षी यहाँ का प्रमुख आकर्षक केंद्र है। इसका क्षेत्रफल 1.43 वर्ग किलोमीटर है। इसके बाद है सुल्तानपुर झील। यह भी फर्रुखनगर के अंदर ही स्थित है। तो इसका ध्यान रखिए, कई बार पूछा जाता है कि सुल्तानपुर झील हरियाणा के किस जिले में है, तो यह गुड़गांव में ही है, गुड़गांव के फर्रुखनगर में। इसके बाद है शीश महल। यह फैजीदार खान ने अष्टभुजा आकार आकृति में फर्रुखनगर के अंदर बनवाया था। यह लाल किले की हूबहू नकल है। इसके बाद है सराय अलावादी गांव की मस्जिद। यह प्राचीन मस्जिद अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में बनाई गई थी। तो ये आप देख सकते हैं, ये फोटो सराय अलावादी गांव की मस्जिद की ही है। इसके बाद है फर्रुखनगर। गुड़गांव जिले में स्थित फर्रुखनगर नामक एक छोटा सा नगर है। यहाँ बड़ी मात्रा में नमक बनाया जाता है और बाहर भी भेजा जाता है। सन 1865 में यहाँ पुरानी राजपुताना मालवा रेलवे लाइन भी बिछाई गई थी। यहाँ के बिचौल शासक दलेल खान ने इस नगर को अष्टभुजीय आकृति में बनाया था। इसके बाद है सोहना। सोहना शहर की स्थापना रिक्कुस नामक फ़कीर के द्वारा की गई। सोहना अरावली की पहाड़ियों के मध्य में स्थित है। यहाँ पर झरने का पानी गंधक की वजह से गर्म निकलता है। लोग मानते हैं कि इस पानी में त्वचा रोगों को दूर करने की क्षमता है। फरवरी माह में यहाँ पर विंटेज कार रैली का आयोजन भी किया जाता है। सन 1975 से 1977 के दौरान जब आपातकाल लगाया गया था, उस समय चौधरी देवीलाल व मोरारजी देसाई जैसे बड़े नेताओं को यहाँ पर नज़रबंद करके रखा गया था। इसके बाद है नेहरू स्टेडियम। गुड़गांव के नेहरू स्टेडियम में प्रथम हॉकी एस्ट्रो टर्फ का निर्माण किया गया है। इसके बाद है गुड़गांव नहर। gurugram नहर gurugram की मुख्य सिंचाई नहर है, जो कि gurugram के अलावा फरीदाबाद जिले में भी सिंचाई करती है। यह नई दिल्ली के निकट ओखला नामक स्थान से यमुना नदी पर बांध बनाकर निकाली गई है।
तो चलिए अब हम देख लेते हैं गुरुग्राम के प्रमुख व्यक्तियों के बारे में। तो सबसे पहले हैं अयोध्या प्रसाद गोयलिया। ये बादशाहपुर में ज्ञानपीठ के मंत्री रहे हैं। इसके बाद है इख्तियार अली खान पटौदी। इनका जन्म 16 मार्च उन्नीस सौ दस को पटौदी में हुआ था और इनकी मृत्यु 5 जनवरी उन्नीस सौ बावन को दिल्ली में हुई थी। यह हॉकी और बिलियर्ड्स के अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी भी रहे हैं। इनको पटौदी का टाइगर भी कहा जाता है। सन 1928 में यह भारतीय हॉकी टीम के सदस्य भी रहे थे जो ओलंपिक्स में खेली थी। ये सन उन्नीस सौ इकतीस में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान भी रह चुके हैं। इसके बाद है रूपिन डांग। यह एक फिल्म निर्माता हैं। अनूप कुमार एक कबड्डी खिलाड़ी हैं। शिवानी कटारी तैराकी से संबंधित हैं। कस्तूराबाई एक स्वतंत्रता सेनानी हैं जो बलदान गांव से संबंधित है। इसके बाद हम देख लेते हैं गुरुग्राम के कुछ महत्वपूर्ण और ख़ास बातें जो हैं उनके बारे में भी पढ़ लेते हैं। जनसंख्या घनत्व में गुरुग्राम फरीदाबाद के बाद दूसरे स्थान पर आता है। इसके बाद है राष्ट्रीय सौर संस्थान गुरुग्राम में फरीदाबाद रोड पर स्थित है। इसके बाद है यहाँ पर इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की स्थापना सन 1983 में की गई। अगला पॉइंट है यहाँ का मारुति उद्योग काफ़ी प्रसिद्ध है जिसकी स्थापना 1983 में की गई। इसके बाद है भारतीय कला संस्कृति का प्रतीक किंगडम ऑफ ड्रीम भी यहीं पर स्थित है। इसके बाद है दिल्ली गुरुग्राम एक्सप्रेस वे की स्थापना 30 जनवरी सन 2008 में की गई। इसके बाद है उद्योग विहार भी गुरुग्राम में ही स्थित है। इसके बाद 2 फरवरी सन 2018 को मानेसर को दूसरा पुलिस जिला घोषित किया गया। इसके बाद गुरुग्राम सन 2008 में नगर निगम बना था। इसके बाद है मानेसर को ऑटो हब के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद राहीगर नामक योजना सन 2013 में गुरुग्राम के अंदर ही शुरू की गई। राहीगर डे 22 सितंबर को बनाया जाता है। कार फ्री डे 25 सितंबर सन 2004 से बनाया जा रहा है। इसके बाद है हरियाणा सरकार अपने खुद के खर्चे पर गुरुग्राम को स्मार्ट सिटी बनाने जा रही है। इसके बाद है प्रति व्यक्ति आय में देश का तीसरा सबसे बड़ा शहर गुरुग्राम ही है और पहले स्थान पर चंडीगढ़ और दूसरे स्थान पर मुंबई है। इसके बाद है सॉफ्टवेयर खरीदने में गुरुग्राम का स्थान तीसरा है। इसके बाद है लेसर वैली, सहारा वैली व डीएलएफ ये सभी गुरुग्राम में ही स्थित हैं। खिलाड़ियों को आधुनिक और वैज्ञानिक ढंग से प्रशिक्षण देने के लिए गुरुग्राम में खेल छात्रावास की स्थापना की जा रही है। इसके बाद है मिशन टीबी फ्री हरियाणा की शुरुआत गुरुग्राम से मनोहर लाल खट्टर ने की थी, जिसके ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन बनाए गए हैं। वेदांत हॉस्पिटल इसमें सहयोग दे रहा है। ताऊ देवीलाल स्टेडियम भी गुरुग्राम में ही स्थित है। वाइट पैलेस भी गुड़गांव के पटौदी शहर में ही स्थित है। इसके बाद है हरि मंदिर संस्कृत विश्वविद्यालय भी यहीं पर स्थित है। इसके बाद हम देख लेते हैं गुड़गांव के प्रमुख पार्कों के बारे में। तो गुरुग्राम में हाईटेक टेक्नोलॉजी पार्क है, बायोटेक पार्क है, आईटी पार्क है और सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है। तो ये मुख्य पार्क हैं गुरुग्राम के।
इसके बाद gurugram के प्रमुख विश्वविद्यालयों के बारे में हम देख लेते हैं। तो एक है सैनिक विश्वविद्यालय। इस विश्वविद्यालय की स्थापना सन 2010 में 200 एकड़ ज़मीन पर gurugram के बिनौला नामक गांव में हुई और इसका उद्घाटन 23 अप्रैल सन 2013 को हुआ और यह एन एच आठ पर स्थित है। इसके चांसलर और रक्षा मंत्री बनाए गए हैं। इसके बाद राष्ट्रीय मस्तिष्क ब्रेन अनुसंधान केंद्र की स्थापना सन उन्नीस सौ सत्तानवे में gurugram के मानेसर में की गई है। इसके बाद है I T M विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ छियानवे में की गई है। इसके बाद है अपीजे साई विश्वविद्यालय, जिसकी स्थापना सन 2010 में की गई। अमिटी विश्वविद्यालय की स्थापना भी सन 2010 में, अंसल विश्वविद्यालय की स्थापना सन 2012 में की गई और जी डी गोयनका विश्वविद्यालय की स्थापना सन 2013 में की गई। इसके बाद हम देख लेते हैं gurugram के प्रमुख खनिजों के बारे में। देखिए, कांच बालू जो है यह gurugram का प्रमुख खनिज पदार्थ है। इसके बाद चीनी मिट्टी gurugram के सिकंदरपुर नामक स्थान से प्राप्त होती है। इसके बाद है क्वार्टर gurugram के बदरपुर क्षेत्र में थोड़ी बहुत मात्रा में मिलता है। इसके बाद भवन निर्माण की जो सामग्री है वह gurugram के अंदर काफ़ी मात्रा में मिलती है। इसके बाद हम देख लेते हैं gurugram के प्रमुख मेलों के बारे में। तो देखिए, शीतला माता का मेला यह gurugram में लगता है, बुद्ध माता का मेला मुबारकपुर में, महादेव का मेला इंछापुरी में, भगत पूर्णमल का मेला कासन में, शाह चोखा खोरी का मेला खोरी में और बूढ़ी तीज का मेला अलदुक्का में लगता है। तो देखिए दोस्तों, ये वीडियो हमारी यहीं पर ख़त्म होती है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और अगर आप हमारी इस वीडियो की pdf चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां पर क्लिक करके इसकी pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं। और आप हमारी वेबसाइट W W W dot haryanadistt dot com पर जाकर भी हरियाणा जीके से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं। तो जल्दी ही मिलेंगे दोस्तों ऐसी ही एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।